हेलो स्ट्रेंट्स आज हम लोग टावर आफ हनोई की जो प्रॉब्लम है जिसको हमने पिछले वीडियो लेक्चर में आपको बताया हुआ है आज उसका हम कंप्लीट सी प्रोग्राम आपको बनाके बताते हैं उसमें जो हमने फंक्शन यूज किया वो सारी चीजे यूज किया पूचि आज हम उसका डारेक्ट प्रोग्राम बनाने जा रहा है कि कि तो प्रिज इस वीडियो को देखने से पहले इसके पहले वाली वीडियो टावर आफ हैं वह जरूरा देख लिजिए आज फिर मिस पे बनाते हैं ज़ा कम्प्रीट सी प्रोग्राम दला सी प्रोग्राम पॉर टावर्स आफ हैनोई प्रॉब्लम ठीक है अलगी शॉर्ट में हम आपको बता देते हैं क्योंकि मान लीजे पिछला वीडियो लेक्चर अगर इस्टों ने टावर्स आफ नवी प्रॉब्लम देखें क्या होती है simply वो यह कहता है कि हमारे पास तीन टावर है या तीन पोल्स है ठीक है यह हो गया एक दो और तीन ठीक है अब इसमें क्या कहता है कि इसके अंदर जो है अलग अलग साइस की डिस्क ऐसे रखी हुई है गोल्ड डिस्क है जिसके सेंटर में होल है यह इस तरह रखी हुई है हमें क्या करना है कि इसको यह माल लीजे अगर हम इसको टावर के नाम देदें लेफ्ट सेंटर राइट हमें क्या करना है कि इन डिस्क को यहाँ जो डेस्क है वो यहां पर शिफ्ट हो जाए और यह जो सबसे बड़ी सबसे नीचे है उसके बाद उससे छोटी है उससे बाद उससे छोटी है यह order maintain रखते हुए हमको इधर से इधर इनको शिफ्ट करना है तो इसमें हम recursive function का इस्तिमाल करते हैं उस function के बारे में उसका पू है कि अग्याओ तो सबसे पहले हमने क्या किया सबसे पहले मालेजिए हमने comment लाइन में लिख दिया कि कि इस चीज का सी प्रोग्राम है तो हमने यह लिख दिया कि टावर्स ओफ हैनुई प्रॉब्लम सॉल्ड वाई रिकर्सर मदला हम उसमें recursive function यूज किया हमने यह लिख दिया इसमें अब हमने क्या किया सबसे पहले हमने header file include की तो हमने लिख दिया hash include stdio.h यह header file हमने include कर लिया अब इसके बाद function declare कर देंगे तो function prototype यहां declare करते हैं में लिखा void function का नाम है transfer और इसके जो arguments है एक तो हो गया integer n n क्या है number of disk फिर यह पोल्स हमने लिख दिया तो यह हमने character declare कर दिया time इस तरह से हमने declare कर दिया तो एक तरह से यह क्या हो गया यह हो गया function prototype तो इसको आप चाहिए तो ऐसे समझने के लिख भी सकते हैं function prototype ठीक अब उसके बाद हम क्या करेंगे हमने यहां पर main function लिखा ठीक है यह arrow चाहिए तो यहां से हटा दीजे यह अब ही होगा main declare कि हमने यहां से main की body चुरू हुई और सबसे पहले हमने क्या किया एक वरेबिल ले लिया इंटीजर and आप है यानि कितने देस्ट है हमने अभ उसके यह क्यात प्रिंट एफ किया कि तावर्ष ओफ हैनों फिजो किष्ट है अब स्पेस नेक्स लाइन स्ट खीड देने के लिए फिर देने के लिए दो दिया और यहां पे कोड़ यह पहला यह वेलकम मैसेज आ गया स्क्रीन पे विलकम टू दावर्ष ओभ हैनों उसका दो लाइन स्लेशन मतलब दो five lines के बाद पर सर से लागे जैं долларов वह उसके बाद पूछा कि कितनी डिस्क है कि उसके हैं और उसकी वैलो तो एंटर रादी मेशन क्या कि और परसेंटेस डी चुकि एन्टीजर टाइप है बोर्ट्स क्लोज, पामा, एमपर्सेंट, एन, यह नमबर और डिस्क इंटर हो गए अब उसके बाद हम क्या करेंगे, फिर हम नेक्स लाइन में जाने के लिए तो नेक्स लाइन हमें करने के लिए हमने लिख दिया प्रिंट तैप और slash n केवल ये दे दिया हमने तो करसर फिर next line में चुला जाएगा अब उसके बाद क्या होगा अब हम transfer function call करेंगे यह जो हमने ऊपर declare किया है हमने transfer function call किया transfer और इसको arguments के लिए call किया एक तो number of disk कहां से लेना है तो यह हमने लिखा quotes में l कहां भेजना है इनको फिर हमने लिखा यहाँ पर और temporary storage के लिखिया इस्तेमाल करना है तो हमने लिख दिया left, right और c यह पोल्स को इस्तेमाल कर रहा है यहाँ पर हमने statement close कर दी अब इसके बाद क्या होगा कि जब आप transfer को आपने call कर लिया ठीक है अब इसके बाद आपको function declare भी करना पड़ेगा यह जो transfer function आपने call किया है इसको declare करेंगे तो चलिए अपने access पर लिखते हैं हमने क्या किया function को लिखा वाइड वाइड वर्ड इसलिए यूज़ कर रहा है क्योंकि function कुछ return नहीं कर रहा है तो वाइड ट्रांसफर और इसके जो arguments है integer and comma character from फिर character to फिर लिखा हमने character टैम है उसके बाद मान लिजिए आपको सब्सक्राने के लिए हम यहां पर कमेंट लाइन दे रहे हैं है यहां ने लिखा ट्रांसफर एंड डिस्क ठीक है from one pole to another from one pole to another ठीक है यह हो गया यह हमने आज सब्सक्राइब करें फिर दूसरी कमेंट लाइन शुरूख किया जहां पर बता दे एंड क्या है और फ्रांग क्या है तो सब्सक्राइब यह होगे यह हैं क्या है number of डिस्क कमेंट लाइन आपको मालू है केवल बेटर डॉकुमेंटेशन के लिए दिया जाता है यह मैं अलड़ी बता चको हूँ प्रोग्राम में यह लाइन एक्जिक्यूट नहीं होती है तो इसको आप चाहें जो ओ झानि है थे मतलब फ्रां मतलब जहांसे आपको रिस्क्राइब ऑर जायेगा मंतलुक्रस जहां स्चाल पहुंचानिय過去 यह जो तीसरा वर्यब्ल आप यूज्यक्र कर रहा है वह इंपरेशलेघ स्टॉरिजकिंा on टेंप्रेरी स्टोरेज के लिए और यहां पर यह कमेंड लाइन एंड हो गई एक अब उसके बाद वाइड क्या हमने यह शुरू किया यहां पर बॉडी अब हमने का इफ एन इस ग्रेटर देन जीरो यानि नमबर ऑप डिस अगर जीरो से ज़्यादा है तो हमें क्या करना है तो हमने लगा दिया इफ स्टेट्मेंट का यह बॉडी पहली लाइन हम समझाने के लिए कमेंड में लिग दे रहा है कि अगर एन से ज्यादा है तो क्या करेंगे मूव कराएंगे हम कितनी डिस्क को एक डिस्ट छोड़ के लास्ट वाली गूव एन माइनस वन डिस्क कि कहां से फ्रॉम ओरिजिन टू टेंपररी मुव एन माइनस वन डिस फ्रॉम ओरिजिन टू टेंपररी यानि आप यहां पर मना दे रहें फिर से आपको देखे यह पोल्स है यह तीन पोल है हमारे पास कि यह मोब करेगा सबसें बड़ी यहां आजाएंगी यहां लीजें उससे बड़ी यहां आ जाएगी सके ऊपर उससे वड़ी इसके उपर ठीक है तो यह काम होगा तो इसके लिए क्या करेंगे ट्रांसफर फंक्शन कॉल करेंगे ट्रांसफर n-1 कॉमा कहां से फ्रॉम से कहां भेजना है टेंप्रेरी पे भेजना है और यह कॉल किया हमने अब यह शिफ्टिंग करने के बाद फिर हम मूब करेंगे n-th disk जो यह एक डिस्क जब उपर की सारी n-1 चली जाएगी तो यह जो डिस्क रह जाएगी इसको डारेट कहां यहां से यहां भेजना है मेन है इसका arguments का order देखिएगा अब अगली लाइन में क्या करना हमने का move n-th disk कहां से from origin to destination origin to destination मतलब डारेक्टली राइट वाले पे चला जाएगा ठीक अब मैं अब जो लिखने जा रहा हूँ वो देखिया यह transfer के arguments तो transfer हमने लिखा अब n कीजेगा हम क्या लिखेंगे ठीक है यहाँ पर हम लिखेंगे n move disk n-th from this to this ठीक है तो इसमें हम क्या कर लिखेंगे यहाँ पर हम लिखेंगे n from to यह हो जाएगा आपका n from to इसको इसको से simply के वहला आपको एक डिस्क करानी तो इसको पॉल करने जरूरत नहीं आप सेंपली यहाँ पे स्टेट्मेंट लिख दीजे कि प्रिंट अप यहाँ पे आपने लिखा प्रिंट अप मूव डिस्क तो कौन सी तो अभी लिख दीजे हाँ परसेंटेज दी फिर लिखे फ्राम कहां से तो उसके लिखे फिर परसेंटेज दी परसेंटेज सी और कहां पे करना है फिर परसेंटेज सी और slash n ports close अब यहाँ पे move disk percentage दी मतलब कौन सी n कहां से तो from फिर यहाँ पे from हो जाएगा origin तो origin का क्या है variable from और कहां करनी है to पे यह ठीक तो यह last वाली जो disk बच्ची थी वो चली गई यहाँ पे अब जो यहाँ पे इनको यहाँ से यहाँ भेज़ता है फिर recursive function call होगा अब हमने यहाँ पे लिखा move and minus one disk from temporary temporary to destination यानि बीच में जो disk हमने time being के लिए shift की थी उनको फिर right वाले पे भेज़ता है अब इसके लिए फिर जब काई disk भेज़नी है फिर से आप transfer function call करेंगे transfer और argument क्या क्या देंगे and minus one disk transfer करनी है कहां से temporary से कहां करनी है destination पे और यह हो गया from ठीक है और यहाँ पे if statement बंद हो जाएगा sorry और if statement बंद होने के बाद चुकि function कुछ return नहीं करना है तो यहाँ पे empty return statement देंगे return और यहाँ पे function की body बंद हो जाएगी ठीक है तो इस तरह से यह function काम करेगा अब इसमें एक चित्यान देखनी आपको कि it should be noted it should be understood that the function transfer receives a different set of values for its arguments each time the function is called these sets of values will be pushed on the stack independently of one another and then popped off the stack at the proper time during the execution of the program it is this ability to store and retrieve these independent sets of values that allow the recursion to work ठीक है अब when the program is executed then we will get the output अब इस्क्रीन पे जो आपको output मिलेगा ठीक है वो कैसे मिलेगा तो simply आप हम example लेते हैं कि say for example हमने का program तो यहाँ खतम होगी आपका ठीक for example हमने कहा कि let there are three disk three disk इसका मतलब क्या हुआ and equal to three तो the output the output obtained will be as follows अब देखिए screen पे जो आएगा output वो हम आपको लिख दे रहा है इदम समझने के लिए तो पहली लाइन के आएगी पहली लाइन आएगी welcome to या इसको हम color change कर देते हैं आपको आसानी रहेगी समझने में जो first line आएगी वो आएगी welcome जो भी आपने print app में लिखा था welcome to the towers of Hanoi यह आगया welcome to the towers of Hanoi उसके बार हमने दो slash and दिया है तो एक line दो line छोड़के यहाँ पे आएगा how many it is how many this हमने एंटर किया है माल लीजे थ्री यह हो गया प्री एंटर हो गया अब जो statement आने शुरू होंगे ठीक है वो statement क्या आएंगे पहला क्या आया इसमें print app move disk from disk ना तो यह आएगा पहले आएगा line move disk 1 from L to R फिर आएगा इसमेंट move disk 2 from L to C फिर आगया आपका इसपोस कीजिए हमने यहां पे लिया कि मान लीजे यह हमारे तीन पोल्स है यह हो गया आपका एक पोल यह हो गया दूसरा और यह हो जाएगा तीसरा ठीक यह लेफ्ट center right अब इसमें क्या होगा कि इसमें हमने कहा कि से तीन डिस हमने n equal to 3 लिया है तो मान लीजे एक डिस तो हो गई यह यह सबोस की यह तीन नमबर है इसके उपर यह डिस्क है दो नमबर और यह डिस्क है इसके उपर छोटी एक नमबर अब इस आउटपुट से आप इसको देखिए कि हमारा प्रोग्राम सही एक्जिउट कर रहा है कि नहीं जब पहला स्टेटमेंट जाएगा यहां से अटके यहां से अटके आ जाएगा अर पर यहां आ गया यह जो थ्री बचएगा move this one from R to C अब ये जो one है इसको हम move कराएंगे R से C पे यानि ये one आ गया इसके उपर ये हड़ गया यहां से ठीक अब ये place खाली होगी तो move this three from L to R अब ये three यहां से move करके यहां पे आ जाएगा three ठीक उसके बाद क्या होगा कि move this one from C to L अब ये जो one है ये यहां ये C भी खाली हो गया ये टोटल खाली हो गया ये one उठके यहां से यहां पे आ जाएगा one ठीक है आप अलग-अलग पिक्टर से मनाईएगा तो आपको confusion नहीं होगा ये one यहां से हटके यहां पे आ गया ठीक अब जब यहां पे आ गया तो ये two free हो गया अब move this two from C to R अब ये two यहां से move करके R पे चला जाएगा यहां two हो गया ठीक और फिर ये जो one हमने यहां store किया था कहां पे यहां पे यहां से उठके यहां पे आ जाएगा एकदम सही है तो ये पूरा का पूरा structure जो इस form में था वो यहां पे आपके destination पे shift हो जाएगा तो इस तरह से towers of Hanoi problem को आप solve करने के लिए C program recursive function को use करके बना सकते हैं तो आप इस program को अच्छी तरह समझ लीजेगा कहीं कोई confusion नहीं है अगर कोई problem आती है तो comment line में comment कीजेगा तो फिर से मैं इसको explain कर दूँगा और अगर video content पसंद आ रहा है तो please video को share कीजे like कीजे चैनल को subscribe जरूर कीजे और notification bell को on कर दीजे ताकि next video की information आपको time से मिल सके Thank you